Hello friends, welcome back to my channel Vlogs by Anju. तो ये जो है बारह बजे का टाइम है। आ, मेरा सारा काम हो चुका था, किचन जो है पूरा क्लीन हो गया था और किचन क्लीन होने के बाद कितना अच्छा लगता है। यहाँ पे मैंने पूजा के जो बर्तन तांबे के जो बॉटल्स होते हैं उनको साफ़ कर दिया था अच्छे से। एक्चुअली उस दिन मौसी नहीं आई थी तो सारा काम जो है मुझे ही करना पड़ा था, उनको कुछ काम था इसलिए वो नहीं आ पाई थी। और सारा काम करने के बाद, नहाने धोने के बाद मैं किचन में आ गई थी दोपहर का खाना बनाने के लिए। तो दोपहर में हमारे यहाँ पे मोस्टली जो है दाल चावल और सब्जी ही बनती है, तो वही मैं तो वही मैं बना रही हूँ। और दाल जो है मेरे यहाँ पे तुअर और मसूर दोनों का मिला के मैं बनाती हूँ। और उसमें नमक, हल्दी, दो तीन लहसुन की कलियाँ, टमाटर, ये सब डाल के मैं बस उसको सीटी लगा देती हूँ। और जब दाल जो है दो दो तीन सीटी होने के बाद उसको लहसुन से, लहसुन और जीरा से छोंक देती हूँ। मैं कुछ तड़का वड़का दाल में नहीं लगाती हूँ, सिंपल जो प्लेन दाल। हाँ, कभी-कभी अगर तड़के वाली दाल खाना के खाने को मन करता है तो ज़रूर कभी उसमें तड़का लगा देती हूँ अच्छे से, मतलब कढ़ाई में तड़का बना, बना के। और यहाँ पे जो है मैं चावल बना रही हूँ। चावल जो है मैं मोस्टली टोप में, मतलब हमेशा टोप में ही बनाती हूँ, क्योंकि मुझे जो है कुकर का चावल बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और यहाँ पे बोलते बोलते जो है मेरी, मुझे हाफना भी आता है, क्योंकि अभी जो है pregnancy का मेरा सिक्स्थ मंथ चालू हो चुका है। तो हाँ, कभी-कभी बहुत आलस आती है, कुछ करने का मन नहीं करता है। पर ये भी है ना कि अगर आप नहीं करोगे तो कौन करेगा, खाना पीना तो सब आपको ही करना है। तो फिर वही सब चलता रहता है। और यहाँ पे मैंने <clears throat> अभी जो है मार्केट में बैगन जो है काफ़ी सस्ते मिल रहे हैं, भरता वाला जो बैगन, तो वही मैंने दो लाया था, तो एक का मैं अभी भरता बना रही हूँ। भरता भी खाने में काफ़ी अच्छा लगता है। मैं प्लेन सिंपल भरता बनाती हूँ। और यहाँ पे जो है मेरा चावल भी बन के रेडी हो गया है। तो चावल का जो है मैं पानी निकालती हूँ, क्योंकि हस्बैंड को डायबिटीज़ है तो कुकर वाला चावल एक्चुअली मुझे भी पसंद नहीं है और उन्हें भी इतना कुछ खास पसंद नहीं है, तो हमेशा मैं जो चावल का पानी निकाल के ही बनाती हूँ। तो अच्छा भी रहता है कभी-कभी अगर मन करता है तो ये जो माड़ हम लोग हम लोग के इसमें बिहारी लोग में इसे माड़ कहते हैं, तो माड़ भात और उसमें घी डाल के नमक डाल के खाने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो कभी-कभी मन करता है तो मैं वो भी खा लेती हूँ। काफ़ी अच्छा लगता है खाने में गरम-गरम उसको।
मेरा दाल चावल जो है बन के रेडी हो गया था और यहाँ पे जो है मैं मिक्स सब्जी बना रही थी। तो अभी आपको पता है कि सर्दियों का मौसम है तो सब्जियाँ जो है काफ़ी सस्ती हो गई है। और हमारे यहाँ पे जो है पंद्रह रुपये पाव सब्जियाँ हो चुकी है। तो हाँ, बाकी सीज़न के मुकाबले जो है सब सब्जियाँ जो है वो काफ़ी सस्ती हो चुकी है। और फ्लावर जो है वो चालीस रुपये किलो मिल रहा है, मटर जो है वो तीस साठ रुपये किलो के आसपास मिल रहा है। तो फिर वही थोड़ी थोड़ी सब्जियाँ अगर मिक्स करके बनाते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। और मैं जो है रस वाली नहीं, सूखी सब्ज़ी बना रही हूँ। तो वही सारी सब्जियों को मैं काट लेती हूँ।
और हाँ, मेरे पास एक कमेंट आया था कि बे, बेबी को नहलाते हुए एक पाँच दस मिनट का वीडियो बनाने के लिए। तो मैं आप सबको बता दूँ कि अभी जो है मेरा बेबी हुआ नहीं है, अभी मेरा सिक्स मंथ चल रहा है, बेबी होने में अभी टाइम है। डॉक्टर ने मार्च का डेट कहा है, अभी वो एग्जैक्ट डेट तो मुझे भी मतलब इतना कंफर्म नहीं है, पर जैसे अभी मुझे संडे को नेक्स्ट नेक्स्ट संडे को सोनोग्राफी के लिए जाना है, तब डॉक्टर मुझे जो है एग्जैक्ट डिलीवरी डेट बताएंगे। तो प्लीज़ अगर आप जो ऐसे कमेंट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को देखा करिए, मेरे व्लॉग्स को देखा करिए, तो आपको आइडिया हो जाएगा। फिर यहाँ पे मैंने जो है कढ़ाई चढ़ा दी है। एक्चुअली थोड़ी सी सब्ज़ी थी इसके लिए तो मैं छोटी कढ़ाई में बना रही हूँ, और मोस्टली दो लोगों की सब्ज़ी जो है छोटी कढ़ाई में आसानी से बन जाती है। तो वही तेल चढ़ा के, तेल को गर्म होने के बाद मैंने उसमें जीरा का फ़ोरन दिया है और वही फ्रिज में से देख रही हूँ मिर्ची विर्ची जो है वो निकाल रही हूँ। यहाँ पे आने जो है वो अपना बैटिंग प्रैक्टिस करना है। हाँ, बहुत जल्द मैं अपना आ, मैं, आ, अपना pregnancy का जो एक्सपीरियंस है उसके ऊपर मैं वीडियो बनाने वाली हूँ, तो प्लीज़ मेरे व्लॉग्स को देखते रहिएगा। और जो भी प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं तो वो प्लीज़ मेरे व्लॉग्स को देखिएगा, तो आपको आइडिया होगा कि pregnancy में आपके साथ क्या-क्या हो सकता है और क्या-क्या आप आगे जाके एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे तेल गर्म होने के बाद मैंने सारी सब्जियाँ जो है उसमें डाल के अच्छे से उसको मिला लेती हूँ और फिर उसको ढक ढक के पकाती हूँ। पहले सब्जियों को अच्छे से भूंज लेती हूँ, उसके बाद जो है उसमें जो भी मसाले होते हैं, नमक, हल्दी, मिर्ची पाउडर, जीरा पाउडर, सारे जो मसाले होते हैं, अदरक लहसुन का पेस्ट, वो सारा मैंने डाल के और उसको ढक ढक के, ये सब्ज़ी जो है वो काफ़ी जल्दी बन जाती है। दस दस पंद्रह मिनट में आपकी सब्ज़ी बन के रेडी हो जाती है। तो झटपट खाना जो है वो बन जाता है और खाने में भी काफ़ी अच्छी लगती है। तो ये मेरा बैगन का भरता रेडी हो गया है और जो मेरा खाना है रेडी हो गया है। दाल चावल, मिक्स सब्जी और बैगन का भरता। आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए। हाँ, अच्छा, काफ़ी अच्छा बना था सब खाना। और खाना पीना खाने के बाद थोड़ा सा आराम करने के बाद शाम को हम मार्केट गए थे। एक्चुअली मुझे मार्केट से कुछ सामान ख़रीदना था, तो वही सामान वामान लेने के बाद जो है घर पे शाम का टाइम था तो मैं दिया बाती कर रही हूँ। एक्चुअली संडे के दिन ही होता है कि मैं आराम से दिया बाती कर लेती हूँ, नहीं तो और डेज़ में क्या होता है कि मेरा जो क्लास क्लास का जो टाइमिंग है सात बजे का टाइम होता है, तो मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पाता है। बस एक एक दो मिनट का टाइम मिलता है, उसमें फटफट जो है आ, मैं दिया बाती कर लेती हूँ। पर हाँ, संडे को जो है थोड़ा आराम से आराम से टाइम लेके मैं थोड़ा सा पूजा पाठ करती हूँ। और यहाँ पे मार्केट से जो है मैंने आने के लिए टिफ़िन बॉक्स लाया था। आ, उसका एक्चुअली मैं उसको जो टिफ़िन बॉक्स में देती थी उससे तेल जो है लीक होता है, तो इसके लिए मैंने ये न्यू टिफ़िन बॉक्स लाया है और ये मुझे काफ़ी महंगा पड़ा है। साढ़े पाँच सौ रुपये का ये टिफ़िन बॉक्स मुझे पड़ा है। अब मुझे पता नहीं कि ये सस्ता है कि महंगा है, पर मुझे काफ़ी महंगा लग रहा है। अब आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा।
पर हाँ, ये जो है लीक प्रूफ है, ऐसा उस दुकानदार ने कहा था मुझे। और रात में जो है कुछ हल्का खाने का मन कर रहा था, कुछ हैवी भी हैवी दाल मतलब रोटी सब्जी ऐसा कुछ खाने का मन नहीं कर रहा था, तो इसके लिए मैंने जो है रात के लिए सैंडविच बनाया था। तो यहाँ पे धनिया जो है, धनिया और अदरक मिर्ची वो सब काट के रखा था चटनी के लिए, और प्याज जो है वो सब मैंने छील के रखा था। और यहाँ पे जो है अनय को उसको आज सैंडविच बनाने का मन कर रहा था, तो वही बोल रहा था मम्मा मैं आपकी हेल्प कर देता हूँ। तो वो आलू को जो है वो गरम-गरम आलू को अ, ये मैश कर रहा है। मैंने उसको बोला अरे स्पून दे दे और स्पून के साथ कर।
क्या कर रहा है?
तो अनय जो है मेरी काफ़ी मदद करता है काम करने में।
ए उसमें सॉस तो कम कर, कितना सॉस डाला है?
तो फिर वही मैं उसको सिखा रही थी कि हाँ जब मम्मी की तबीयत ठीक नहीं हो तो कैसे मम्मी को खाना बना के देना है। तो <laughs> फिर वही वो बना रहा था और मैं उसकी हेल्प कर रही थी। हाँ, उस दिन का सारा सैंडविच जो है वो उसने ही पूरा भरा था और अच्छा बना था। अच्छा लगता है कभी-कभी बच्चे जो है आपकी हेल्प करते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है। ऐसा नहीं है, मैं उसको बात-बात पे समझाते रहती हूँ, सिखाते रहती हूँ कि हाँ अपनी चीज़ों जो है वो खुद से करनी चाहिए। तो वो काफ़ी इंडिपेंडेंट हो गया है, वो अपना काम जो है वो खुद से कर लेता है। तो उसके प्रति जो है मुझे बिल्कुल भी अब टेंशन नहीं होता है। और यहाँ पे जो है खाना पीना सब होने के बाद अब जो है मैंने एक्चुअली बाल धोए थे, तो मेरे बाल जो है अभी तक सूखे नहीं थे, तो वही मैं उसको सुखा रही थी और सोच रही थी कि हाँ बाल में तेल लगाऊँ कि नहीं लगाऊँ। तो फिर यही तक था मेरा आज का व्लॉग। आशा करती हूँ कि आप सबको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग और प्लीज़ मेरी वीडियो को उसको लाइक और सब्सक्राइब करिए।